Hello everyone, welcome again in learn with dritiman. बच्चों, हम कर रहे हैं चैप्टर नंबर 15 Class-9 का, और जो कि इस geography में 9th क्लास में सबसे लास्ट चैप्टर है। इसके हम तीन पार्ट कर चुके हैं, चौथा पार्ट हम स्टार्ट कर रहे हैं। 141 क्वेश्चन हमारे हो चुके हैं और आज हम जब बात करेंगे वो करेंगे भारत की मृदा के बारे में इस वीडियो के अंदर। अच्छा, एक बात और कि कुछ बच्चों का कमेंट आता है कि मैं रिप्लाई नहीं करता हूं, तो बच्चों रिप्लाई करने क्या नहीं है, लेकिन मैं आप सभी के कमेंट्स को बहुत अच्छे से रीड आउट करता हूं, देखता हूं, किसी को कोई विशेष समस्या होती है तो उसके ऊपर वर्क करता हूं, और सभी का रिप्लाई करने की जगह पर मैं कोशिश करता हूं कि आपके लिए मैं कुछ नया कर सकूं। तो चलिए बिना देरी के, बिना वक्त गंवाए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 142 है आपका, भारत को कृषि प्रधान देश कहा जाता है क्योंकि हम जानते हैं भारत को जो कृषि प्रधान देश है वो क्यों कहा जाता है, क्योंकि 60% जो लोग हैं उनकी आजीविका इसके ऊपर निर्भर मानी जाती है। भारत का जो टोटल पॉपुलेशन है उसकी जो 60% लोग हैं उनकी आजीविका किसके ऊपर निर्भर मानी जाती है, कृषि के ऊपर निर्भर मानी जाती है। तो इसी वजह से भारत को कृषि प्रधान देश कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भूमि की वह परत जो चट्टानों के विखंडन, विघटन और जीवांशों के सड़ने गलने से मिलकर बनी होती है। भूमि की वह परत जो चट्टानों के विखंडन, विघटन और जीवांशों के सड़ने गलने से मिलकर बनी होती है उसको क्या कहा जाता है? तो उसको हम मृदा कहते हैं। मृदा एक पारिभाषिक शब्द है, इसको आपको समझना चाहिए। भूमि की वह परत जो चट्टानों के विखंडन, विघटन और जीवांशों के सड़ने गलने से मिलकर बनी होती है उसको क्या कहा जाता है? मृदा कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रचना विधि के अनुसार मिट्टी को कितने भागों में वर्गीकृत किया जाता है? रचना विधि के अनुसार मिट्टी को कितने भागों में वर्गीकृत किया जाता है? रचना विधि का मतलब वो मिट्टी किस प्रकार बनी है, किस सोर्स से बनी है, उसकी पैतृक जो चट्टानें हैं वो कैसी हैं, तो उनके आधार पर उनको कितने वर्गों में विभाजित किया जाता है। तो ये आपकी स्थानीय और विस्थापित हैं, यानी वो स्थानीय चट्टानों से विघटित होकर बनी है या कहीं बाहर से आई हैं, तो इसके आधार पर उनको वर्गीकृत दो भागों में किया जाएगा, स्थानीय और विस्थापित। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, स्थानीय मिट्टी किसे कहा जाता है? तो स्थानीय मिट्टी हमने बात करी थी, स्थानीय मिट्टी वह है जो ऋतु ऋतु क्रिया जो होती है उनसे विखंडित चट्टानों द्वारा निर्मित मिट्टी, जिसमें चट्टानें स्वयं के स्थान से विस्थापित नहीं होती, यानी जो मिट्टी बनती है, जो मिट्टी बनती है वो वहीं पर रहती है और उसमें ज़्यादा मतलब स्थानांतरण नहीं होता है, वो इधर से उधर ट्रांसफर नहीं होती हैं। और वो क्यों होता है? क्योंकि चट्टानों का विघटन आपको पता है अलग-अलग प्रक्रियाओं से होता है, तो ऋतु क्रिया से विखंडित चट्टानों द्वारा निर्मित मिट्टी जिसमें चट्टानें स्वयं के स्थान से विस्थापित नहीं होती है, ऐसी मिट्टी क्या कहलाती है? स्थानीय मिट्टी कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मिट्टी के विस्थापन के सामान्य कारक हैं। मिट्टी जो विस्थापित होती है उसके सामान्य कारक क्या हो सकते हैं? तो मिट्टी विस्थापन के कारक जो है नदी हो सकती है। नदी बहुत सारी मृदा लेके आती है, जो पर्वतीय क्षेत्रों के जो चट्टाने हैं जो विघटित हो जाती हैं उनको वो लेकर आती है, जिसको हम जलोढ़ मृदा भी कहते हैं। हिमनद वो भी ट्रांसफर होने के एक बहुत बड़ा कारक है। पवनें, आपने जब रेतीले टापुओं के बारे में सुना होगा तो रेतीले जो टीले हैं वो इधर से उधर जो ट्रांसफर हो जाते हैं किससे द्वारा होते हैं? पवनों के द्वारा होते हैं। तो ये सभी क्या हैं? मिट्टी के विस्थापन के कारक हैं और विस्थापित मिट्टी के कारक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, स्थानीय मिट्टी भारत में सामान्यतः किस क्षेत्र में मिलती है? स्थानीय मिट्टी जो है भारत में सामान्यतः किस क्षेत्र में मिलती है? तो देखिए, जब हम भारत की बात करते हैं तो भारत में कौन सी जगह ऐसी है जहाँ पर सामान्य तौर पर स्थाप मतलब स्थानीय ही चीज़ें रहती हैं, इधर उधर की चीज़ें आती नहीं है। कहाँ है? जो दक्षिणी पठारी भाग है, दक्षिण भारत का जो पठारी क्षेत्र है वो क्या है? पथरीला क्षेत्र है। तो वहाँ पर ना ही तो बाहर से मृदा आती है, ना ही वहाँ जलोढ़ मृदाएं पाई जाती है। तो ऐसी स्थिति में वहाँ की चट्टानें वहीं विघटित होकर वहाँ पर स्थानीय मिट्टी का निर्माण करती हैं। तो ये कहाँ पे है? दक्षिण भारत के जो पठारी क्षेत्र हैं वहाँ पर स्थानीय मिट्टी सामान्यतः देखने को मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दक्षिण भारत के पठारी क्षेत्र में किस प्रकार की अनुपजाऊ स्थानीय मिट्टी मिलती है? दक्षिण भारत का जो पठारी क्षेत्र है उसमें किस प्रकार की अनुपजाऊ स्थानीय मिट्टी मिलती है? यानी जो मिट्टी जो उपजाऊ नहीं होती वो कैसी कहाँ मिलती है? रवेदार, कंकरीली, मोटे कणों वाली लाल रंग की मिट्टी वहां पर सामान्य तौर पर देखने को मिलती है। क्यों? क्योंकि आपको पता है, क्योंकि वहां पर पथरीला स्थान है, वहां की चट्टानें टूटकर मिट्टी बनाती हैं और ऐसी स्थिति में वहां की रवेदार होगी, मोटे कंकरों, कंकरीली होगी, मोटे कणों वाली होगी और लाल रंग की भी होगी। क्यों होती है लाल रंग की? क्योंकि वहां लौह तत्व की अधिकता होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दक्षिण भारत के पठारी क्षेत्र में किस प्रकार की उपजाऊ स्थानीय मिट्टी मिलती है? दक्षिण भारत का जो पठारी क्षेत्र है उसमें किस प्रकार की उपजाऊ स्थानीय मिट्टी मिलती है? देखिए, जब हम वहां बात कर रहे थे तो अनुपजाऊ की बात कर रहे थे, लेकिन उपजाऊ स्थानीय कौन सी है? लावा निर्मित काली मिट्टी। क्यों? क्योंकि लावा से बहुत सारे जो खनिज लवण हैं वो उसमें इंक्लूडेड होते हैं, तो मिट्टी अपने आप में उपजाऊ हो जाती है। और जो पठारी भाग है उसमें बाकी जो स्थान है वहाँ पे सामान्य जो लाल मिट्टी जिस टाइप की मिलती है वो अनुपजाऊ होती है, लेकिन यहाँ पर कंक, वो कंकरीली होती है। लेकिन ये क्या है? लावा निर्मित है, इसमें बहुत सारे जो है तत्व पाए जाते हैं। तो ऐसी स्थिति में ये काली मिट्टी जो होती है वो काफ़ी उपजाऊ होती है और मोस्टली कपास की फसल इसमें उगाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विस्थापित मिट्टी भारत में सामान्यतः किस क्षेत्र में मिलती है? विस्थापित जो मिट्टी है भारत में सामान्यतः किस क्षेत्र में मिलती है? तो ये देखिए, उत्तरी और मध्यवर्ती मैदानों तथा तटीय मैदानों में उपजाऊ मिट्टी मिलती है। विस्थापित मिट्टी का मतलब क्या हो गया? जलोढ़ मृदा क्या है? एक प्रकार की क्या है?
आपकी विस्थापित मिट्टी है और इस जलोढ़ मृदा से जो मैदान बन रहे हैं उत्तरी भारत में बनते हैं, मध्यवर्ती मैदानों तक बनते हैं ना। तटीय मैदानों में भी बहुत सारे इन चीज़ों का कारक होते हैं। तो उत्तरी व मध्यवर्ती मैदानों तथा तटीय मैदानों में कैसी मिट्टी पाई जाएगी? उपजाऊ मिट्टी पाई जाएगी, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मिट्टी की रचना व गुणों के आधार पर कितने भागों में वर्गीकृत किया गया है? मिट्टी को रचना और गुणों के आधार पर कितने भागों में वर्गीकृत किया गया है? तो मिट्टी के आठ भागों में वर्गीकृत किया गया है, जिसमें से हम मुख्यतः छह के बारे में ही बात करते हैं, लेकिन फिर भी यहाँ आठों के नाम हम बात करते हैं। तो आठ कौन कौन सी हैं? जलोढ़ या कांप मिट्टी, काली मिट्टी, लाल मिट्टी, लेटेराइट मिट्टी, शुष्क और मरुस्थलीय मिट्टी जिसको बलुई मिट्टी भी कह देते हैं, वनीय पर वनीय या पर्वतीय मिट्टी, लवणीय और पीट मिट्टी या फिर जिसको हम दलदली मृदा भी पीट मिट्टी को कह देते हैं, है ना। तो इस तरीके से ये टोटल क्या है, आठ भाग हैं टोटल मिट्टियों के, जिनमें हम देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत के मैदान में सामान्यतः किस प्रकार की मृदा पाई जाती है? भारत के जो मैदान है उसमें सामान्यतः किस प्रकार की मृदा पाई जाती है? तो सबसे ज्यादा कौन सी पाई जाएगी? जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है, क्योंकि उत्तरी भारत जो है उसमें इस टाइप की मृदा का जो टोटल, मतलब भारत का जो टोटल क्षेत्रफल की बात करें तो 45% जलोढ़ या कांप मृदा पाई जाती है। कैसी पाई जाती है? जलोढ़ या कांप मृदा पाई जाती है। टोटल भारत का जो टोटल क्षेत्रफल है उसका 45% भाग में अकेली जलोढ़ मिट्टी या कांप मृदा पाई जाती है। तो सर्वाधिक सामान्यतः अगर हम बात करें तो कौन सी मृदा हुई? जलोढ़ मिट्टी, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, भौगोलिक आधार पर जलोढ़ मिट्टी को कितने भागों में वर्गीकृत किया गया है? भौगोलिक आधार पर जलोढ़ मिट्टी जो है उसको कितने भागों में वर्गीकृत किया गया है? तो देखिए जलोढ़ मिट्टी मुख्यतः तीन प्रकार की होती है। पुरातन यानी बहुत पुरानी, जहाँ बाढ़ के पहले बाढ़ क्षेत्र से जलोढ़ मिट्टी लाई गई थी लेकिन अब वहाँ तक पानी नहीं पहुँचता है तो पुरानी हो चुकी है जलोढ़ मिट्टी। फिर आपकी नूतन जो जलोढ़ मिट्टी जहाँ भी अभी भी बाढ़ आ जाती है तो वहाँ पर पानी से वो मृदा आती है। और नूतनतम जहाँ अभी भी रेगुलर जमाव हो रहा है जलोढ़ मिट्टी का या कांप मृदा का, वो क्या है? नूतनतम कांप मृदा है। तो जलोढ़ मिट्टी को मुख्यतः तीन भागों में बांटा गया है, पुरातन जलोढ़ मिट्टी, नूतन जलोढ़ मिट्टी और नूतनतम जलोढ़ मिट्टी या कांप मृदा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पुरातन जलोढ़ मृदा क्षेत्र किन स्थानों पर विकसित होते हैं? पुरातन जलोढ़ मृदा किस क्षेत्र किन स्थानों पर विकसित होते हैं? तो देखिए हमें पता है नदियों के बाढ़ क्षेत्रों से ऊँचे भागों में जहाँ बाढ़ का पानी अब नहीं पहुँच पाता है, नदियों के बाढ़ क्षेत्रों से ऊँचे भागों में जहाँ बाढ़ का पानी नहीं पहुँच पा रहा है उन क्षेत्रों में पुरातन जलोढ़ मृदा क्षेत्र विकसित हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, पुरातन जलोढ़ मृदा वाले क्षेत्र किस नाम से जाने जाते हैं? That's a very important question. पुरातन जो जलोढ़ मृदा है उसको किस नाम से जाना जाता है? तो हम जानते हैं वो क्षेत्र कौन से हैं, बांगड़ क्षेत्र हैं और इसमें सिंचाई की आवश्यकता बहुत ज़्यादा होती है और गहन खेती द्वारा इसमें ज़्यादा से ज़्यादा दो फसलें सामान्य तौर पे उगाई जा सकती हैं, है ना। तो बांगड़ क्षेत्र यानी पुरातन जलोढ़ मृदा वाला क्षेत्र, इसमें सिंचाई की आवश्यकता अधिक होती है और गहन खेती द्वारा दो फसलें उगाई जा सकती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, नूतन जलोढ़ मृदा क्षेत्र किन क्षेत्रों में विकसित होते हैं? नूतन जलोढ़ मृदा क्षेत्र किन स्थानों में विकसित होते हैं? तो किन स्थानों में होंगे ये? जहाँ नदियों के बाढ़ का पानी द्वारा मिट्टी की नवीन परत जमा होती रहती है, जहाँ सालाना तौर पर बाढ़ें आती हैं, पानी द्वारा नई मिट्टी आती है, नई परत जमा होती है और वो नूतन जलोढ़ मृदा का निर्माण करती है। तो ऐसे क्षेत्र नूतन नूतन जलोढ़ मृदा वाले क्षेत्र कहलाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, नूतन जलोढ़ मृदा क्षेत्रों को किस नाम से जाना जाता है? नूतन जलोढ़ मृदा क्षेत्रों को किस नाम से जाना जाता है? तो ये आपके खादर क्षेत्र हो गए, है ना, खादर क्षेत्र हो गए। तो खादर क्षेत्र में अधिक उपजाऊ मिट्टी होगी सामने, क्योंकि जो पुरातन जो है, जो पुरानी जलोढ़ मृदा है वो तो एक बार हो चुकी है, अब उसमें तो पौष्टिक तत्व धीरे धीरे खत्म हो रहे हैं, लेकिन नई जो नई आई है उसमें तो ऑब्वियस सी बात है ज़्यादा पौष्टिक तत्व होंगे, तो ऐसी स्थिति में ये अधिक उपजाऊ मिट्टी होगी और चूँकि वहाँ पे पानी सालाना आता है तो ऐसी स्थिति में यहाँ पर सिंचाई की आवश्यकता भी कम होगी। तो जो इन क्षेत्रों को क्या कहा जाता है? इनको खादर क्षेत्र कहा जाता है, जहाँ नूतन जलोढ़ मृदा पाई जाती है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नूतनतम जलोढ़ मृदा भारत में किन क्षेत्रों में सामान्यतः मिलती है? नूतनतम जलोढ़ मृदा जो है भारत में किन क्षेत्रों में सामान्यतः मिलती है? तो नूतनतम जलोढ़ मृदा जो है गंगा ब्रह्मपुत्र के डेल्टा प्रदेश हैं उनमें सामान्यतः देखने को मिलती है। गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा जो प्रदेश है उसमें नूतनतम जलोढ़ मृदा भारत में देखने को मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस प्रकार की मृदा में चूना, मैग्नीशियम, पोटास, फास्फोरस व जीवांश की अधिकता पाई जाती है? किस प्रकार की मृदा में चूना, मैग्नीशियम, पोटास, फास्फोरस व जीवांश यानी ह्यूमस की अधिकता पाई जाती है? तो हम जानते हैं कि किसमें पाई जाएगी, जो नूतनतम जलोढ़ मृदा है, यानी जो सबसे नई है, जो बिल्कुल नई जलोढ़ मृदा है, उसमें सभी तत्वों की अधिकता पाई जाती है और इसी वजह से वो सर्वाधिक उपजाऊ भी होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस प्रकार की मिट्टी में कुएँ खोदना व खेती करना सुगम रहता है? कुएँ खोदना कहाँ पे आसान होगा? जहाँ पर जो मिट्टी होगी वो इतनी ज़्यादा कठोर नहीं हो, है ना। खेती करना कहाँ सुगम होगा? जहाँ की मिट्टी उपजाऊ हो, जहाँ की मिट्टी में नमी हो, तो वहाँ सिंचाई की करने की आवश्यकता होगी, तो वहाँ सबसे ज़्यादा सुगम होगा। तो ऐसी मिट्टी कौन सी है? हम जानते हैं जो जलोढ़ मिट्टी है वो इस प्रकार की मिट्टी होती है जो नमी युक्त होती है, जिसके बारीक कण होते हैं, सामान्यतः भूरा रंग होता है, अधिक ह्यूमस होता है और स्थानांतरित मिट्टी होती है, क्योंकि ये एक स्थान से दूसरे स्थान पर नदियों के द्वारा लेके आई जाती है।
तो ऐसी मिट्टी कौन सी है? जलोढ़ मिट्टी होती है, जहाँ पे कुएँ खोदना या खेती करना सुगम रहता है। और जलोढ़ मिट्टी में भी अगर क्लासिफाइड करवा लिया जाए, तो उसमें भी आपसे पूछ लिया जाए तो आप बता सकते हैं जो न्यूनतम जो मिट्टी होगी, न्यूनतम जलोढ़ मिट्टी होगी, वहाँ सर्वाधिक आसान ये होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, काली मृदा सामान्यतः भारत में कहाँ पाई जाती है? काली मृदा सामान्यतः भारत में कहाँ पाई जाती है? तो हम जानते हैं वो अब दक्षिण भारत के जो पठारी क्षेत्र हैं उसमें सामान्य सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है। बाकी महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश के पश्चिम भाग, आंध्र प्रदेश के पश्चिम भाग, कर्नाटक के उत्तरी भाग, गुजरात दक्षिणी पूर्वी भाग और कर्नाटक के उत्तरी भाग, गुजरात व दक्षिणी पूर्वी राजस्थान में भी ये देखने को मिलती है। काली मृदा कहाँ कहाँ मिलती है? महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश के पश्चिमी भाग, आंध्र प्रदेश के पश्चिम भाग व कर्नाटक के उत्तरी भाग, गुजरात व दक्षिणी पूर्वी भाग व कर्नाटक के उत्तरी भाग, गुजरात व दक्षिण पूर्वी राजस्थान में भी ये देखने को मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में काली मृदा का विस्तार कितने प्रतिशत क्षेत्र में है? भारत में जो काली मृदा है उसका विस्तार कितने प्रतिशत क्षेत्र में है? तो 16 से 17 प्रतिशत क्षेत्र में इसका विकास है, विस्तार है। कैसे? क्योंकि जो भारत का जो टोटल क्षेत्रफल है उसका 16 से 17 प्रतिशत भाग है उसमें काली मृदा पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस प्रकार की मिट्टी में आर्द्रता बनाए रखने की क्षमता होती है? किस प्रकार की मिट्टी में आर्द्रता बनाए रखने की क्षमता होती है? तो किस प्रकार की मिट्टी होती है? जो काली मिट्टी में बहुत कम सिंचाई की आवश्यकता होती है, क्योंकि इसमें जो आर्द्रता बनाए रखने की जो क्षमता होती है वो काफी ज्यादा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, काली मिट्टी में किन खनिजों की अधिकता होती है? काली मिट्टी में किन खनिजों की अधिकता होती है? तो आपको पता है जो काली मिट्टी होती है वो लावा निर्मित होती है, तो इसमें खनिज कौन से होंगे? इसमें आपका लोहा होगा, एल्यूमिनियम होगा, और ये सभी ये इन दो दो खनिज हैं, लोहा और एल्यूमिनियम, इनकी बहुत ज़्यादा अधिकता होगी। और क्यों होगी? क्योंकि ये लावा निर्मित होने के कारण ऐसा होता है। लावा द्वारा निर्मित होने के कारण लोहा व एल्यूमिनियम खनिज की अधिकता इसमें पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस प्रकार की मिट्टी में फास्फोरस व नाइट्रोजन की मात्रा कम लेकिन पोटाश व चूने की मात्रा सामान्य होती है? किस प्रकार की मिट्टी में फास्फोरस व नाइट्रोजन की मात्रा कम लेकिन पोटाश व चूने की मात्रा सामान्य होती है? तो किस प्रकार की मिट्टी में होती है ऐसा? काली मिट्टी में होती है। काली मिट्टी में जो फास्फोरस और नाइट्रोजन की मात्रा बहुत कम होती है लेकिन पोटाश और चूने की मात्रा सामान्य होती है और लोहा और एल्यूमिनियम खनिजों की तत्व की अधिकता पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, काली मिट्टी की नर्मदा, ताप्ती, गोदावरी व कृष्णा नदियों की घाटियों में कितनी गहराई तक इसकी परतें पाई जाती हैं? काली मिट्टी जो है उस ये कहाँ नर्मदा जो ताप्ती, गोदावरी और कृष्णा नदियों की जो घाटियां हैं उनमें गहराइयों में इसकी कितनी मोटी परत पाई जाती है? तो ये करीबन सात मीटर तक मोटी परतें पाई जाती हैं काली मिट्टी की, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, काली मिट्टी में किसकी फसलें सामान्यतः पैदावार की जाती है? काली मिट्टी में किसकी फसलें सामान्यतः पैदावार की जाती हैं? तो आपको पता है ये कपास, मूंगफली और गन्ने की खेती इस तरह के स्थानों पर सामान्यतः की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उच्च भूमि क्षेत्रों में लाल मिट्टी उपजाऊ क्यों नहीं होती है? उच्च भूमि क्षेत्रों में लाल मिट्टी उपजाऊ क्यों नहीं होती है? तो उच्च भूमि जो क्षेत्र होते हैं उसमें आर्द्रता में कमी होगी क्योंकि ताप अधिक होगा और मिट्टी छिद्रनुमा होने के कारण ऐसी स्थानों पे लाल मिट्टी उपजाऊ नहीं होती है और खाद व सिंचाई की बहुत ज़्यादा आवश्यकता होने पर मतलब बहुत ज़्यादा आवश्यकता होती है और तभी ये थोड़ी बहुत फसल पैदा कर पाती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, किसकी अधिकता लाल मिट्टी के रंग का कारण है? किसकी अधिकता लाल मिट्टी के रंग का कारण है? यानी लाल मिट्टी जो है उसका लाल रंग क्यों होता है? तो इसके बारे में मैं पहले भी बता चुका हूँ। लाल रंग जो होता है लोहे की अधिकता के कारण होता है और इसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस और जैविक तत्व व चूने का अंश कम होता है। इसमें बाकी जो चीज़ें हैं नाइट्रोजन है, फास्फोरस है, जैविक तत्व हैं यानी ह्यूमस जिसे कहते हैं हम, है ना, चूने का अंश, ये सभी क्या हैं, ये कम होते हैं और लोहे की इसमें ज़्यादा अधिकता होती है, इसी वजह से इस मिट्टी का रंग क्या होता है, लाल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लाल मिट्टी की अधिकता सर्वाधिक कहाँ पाई जाती है? लाल मिट्टी की अधिकता सर्वाधिक कहाँ पाई जाती है? तो लाल मिट्टी की जो अधिकता है सर्वाधिक कहाँ पाई जाएगी? नदी घाटियों में इसमें सर्वाधिक पाई जाती है। नदी घाटियों में सर्वाधिक लाल मिट्टी पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के किन क्षेत्रों में लाल मिट्टी पाई जाती है? भारत के किन क्षेत्रों में लाल मिट्टी पाई जाएगी? तो ये छत्तीसगढ़, छोटा नागपुर, ओडिशा, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और कर्नाटक, ये जो क्षेत्र हैं ये लगभग एक एक ही जगह पे हैं। छत्तीसगढ़, छोटा नागपुर, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और कर्नाटक जो क्षेत्र हैं इनमें लाल मिट्टी की अधिकता पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लाल रंग की मिट्टी जिसमें कंकरों की प्रधानता होती है कौन सी मिट्टी होती है? लाल रंग की जो मिट्टी जिसमें कंकरों की प्रधानता हो ऐसी कौन सी मिट्टी है? ऐसी मिट्टी आपकी लेटराइट मिट्टी है। और लेटराइट मिट्टी क्या होती है? ऊसर भूमि होती है, यानी अनुपजाऊ भूमि होती है, बंजर भूमि जिसे हम कहते हैं, लेटराइट मिट्टी होती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लेटराइट किस प्रकार निर्मित होती है? लेटराइट जो मिट्टी है वो किस प्रकार निर्मित होती है? तो लेटराइट जो मिट्टी है चट्टानों के विखंडन द्वारा जैसा कि और होती है, लेकिन अधिक वर्षा व अधिक तापमान वाले स्थानों पर मिलती है। तो जहां अधिक वर्षा होगी, अधिक तापमान होगा, ऐसे स्थानों पर ये अनुपजाऊ क्यों हो जाती है? जब इतना मतलब वर्षा भी अधिक हो रही है, फिर चट्टानों के विखंडन से हो रही है, फिर ऐसा क्या होता है कि अनुपजाऊ हो जाती है? देखिए, अधिक वर्षा होने के कारण जो इसमें सूक्ष्म तत्व हैं वो इसमें से कम्प्लीटली पानी के द्वारा बह जाते हैं और तापमान अधिक हो जाता है। तो ऐसी स्थिति में क्या हो जाता है, ये सूख कर बहुत ज़्यादा पथरीली हो जाती हैं। तो यहाँ पर किसी भी प्रकार की फसल का उगना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो इस वजह से ये बंजर या अनुपजाऊ भूमि में बदल जाती है, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, लेटराइट मिट्टी में किस प्रकार के तत्वों की अधिकता होती है? लेटराइट जो मिट्टी है उसमें किस प्रकार के तत्वों की अधिकता होगी? उसमें लोहा और एल्यूमिनियम पदार्थों की अधिकता होगी, लेकिन चूना, फास्फोरस, नाइट्रोजन, पोटास वगैरह की कमी होती है। चूना, फास्फोरस, नाइट्रोजन, पोटास की कमी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लेटराइट में अधिक वर्षा के कारण किन पदार्थों का क्षरण होता है? यानी लेटराइट में अधिक वर्षा वाले क्षेत्रों में होती हैं ये, तो अधिक वर्षा के कारण किन पदार्थों का क्षरण हो जाता है? तो उसमें जो सिलिका है, रासायनिक लवण है और अन्य बारीक जो उपजाऊ कण है उनकी क्षरण इसमें हो जाता है। अधिक वर्षा के कारण जो पानी के साथ ये तत्व बह जाते हैं, तो इस वजह से ये अनुपजाऊ भी हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लेटराइट मिट्टी भारत में किस स्थान पर पाई जाती है? लेटराइट जो मिट्टी है वो भारत में किस स्थान पर पाई जाती है? तो कहाँ पर पाई जाएगी? पश्चिमी घाट क्षेत्र, पूर्वी घाट के किनारे से राजमहल पहाड़ी और पश्चिमी बंगाल होते हुए असम तक जो है सक्रिय पट्टी के रूप में ये पाई जाती है। ठीक है, तो लेटराइट मिट्टी कहाँ पाई जाएगी? पश्चिमी घाट क्षेत्र, पूर्वी घाट के किनारे से राजमहल पहाड़ी और पश्चिमी बंगाल होते हुए असम तक सक्रिय पट्टी इसमें पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लेटराइट मिट्टी पर किसकी फसल की जाती है? लेटराइट जो मिट्टी है वैसे तो अनुपजाऊ होती है, लेकिन जब कुछ जगह थोड़ा बहुत फसल की जाती है तो किसकी फसल की जाती है? तो वो आपकी चाय की फसल इसके ऊपर अच्छी होती है। लेटराइट मिट्टी पर चाय की फसल काफी अच्छी हद तक हो पाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मरुस्थलीय मिट्टी भारत में किस स्थान पर पाई जाती है? मरुस्थलीय जो मिट्टी है भारत में किस स्थान पर पाई जाती है? मरुस्थलीय मिट्टी हमें पता है, हम राजस्थान के वासी हैं, तो राजस्थान में सौराष्ट्र, कच्छ की रणभूमि, यहाँ पर मरुस्थलीय भी मिट्टी देखने को मिलती है। यहाँ क्षारीय तत्वों की बहुत अधिकता होती है, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, मरुस्थलीय मिट्टी में किस प्रकार के तत्वों की अधिकता पाई जाती है? मरुस्थलीय जो मिट्टी होती है इसमें किस प्रकार के तत्वों की अधिकता पाई जाती है? तो मरुस्थलीय मिट्टी में क्षारीय तत्वों की अधिकता पाई जाती है। नाइट्रोजन में ह्यूमस के तत्वों की कमी होती है। नाइट्रोजन ह्यूमस मतलब जीवंश जो होते हैं उन तत्वों की कमी इसमें पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मरुस्थलीय मिट्टी में सिंचाई की व्यवस्था होने पर किन स्थानों में उपजाऊ सिद्ध हुई है? मतलब मरुस्थलीय मिट्टी जो यहाँ पर पाई जाएगी वहाँ पर अगर सिंचाई व्यवस्था कर दी जाए तो ऐसे उदाहरण कौन से हैं जिनमें उपजाऊ ये बहुत ज़्यादा सिद्ध हो गई है? तो ये हैं आपके हनुमानगढ़, गंगानगर और बीकानेर जो क्षेत्र हैं। यहाँ पे जो इंदिरा गांधी नहर आई है उसकी वजह से सिंचाई साधन काफ़ी बढ़ गए हैं। तो यहाँ पर जो विकास हुआ है, मरुस्थलीय विकास, मरुस्थल का विस्तार कम हुआ है और यहाँ उपजाऊ खेती काफ़ी हद तक की जा सकती है। तो इस वजह से ये क्षेत्र ऐसे हैं जिसने ये साबित किया कि मरुस्थलीय मिट्टी में अगर सिंचाई की व्यवस्था हो जाए तो ये काफ़ी उपजाऊ सिद्ध होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पर्वतीय मृदा भारत में मुख्यतः किस क्षेत्र में पाई जाती है? पर्वतीय मृदा जो भारत में मुख्यतः किस क्षेत्र में पाई जाती है? तो देखिए पर्वत की बात करें तो हिमालय से बड़ा पर्वत यहाँ पर है ही नहीं। तो भारत में जो पर्वतीय मुख्य क्षेत्र है वो कौन सा है? हिमालय पर्वतीय क्षेत्र है, जहाँ पर पर्वतीय मृदा देखने को मिलती है और यहाँ पर मोटे कण और कंकड़ पत्थर युक्त जैसी मृदा ज्यादातर मिलती है देखने को। नेक्स्ट क्वेश्चन, अपरिपक्व मृदा किसे कहा जाता है? ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। अपरिपक्व मृदा किसे कहा जाता है? तो अपरिपक्व मृदा क्या होगी? अपरिपक्व मृदा वो होगी जहाँ जो चट्टाने हैं उनका विखंडन हुआ, लेकिन पूरी तरह विखंडन नहीं हुआ, तो वहाँ पर क्या है, अभी भी कंकर हैं, वो अभी पूरी तरह मिट्टी में तब्दील नहीं हुए मिट्टी के अंदर, तो ऐसी स्थिति में मृदा क्या कहलाएगी? अपरिपक्व मृदा कहलाएगी। और ऐसी परिपक्व जो मृदा है वो कहाँ मिलती है? वो पर्वतीय मृदा क्षेत्रों में मिलती है। पर्वतीय जो मृदा होती है उसको अपरिपक्व मृदा कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, पर्वतीय मृदा की विशेषताएँ। पर्वतीय मृदा की विशेषता है। पर्वतीय मृदा में कौन कौन सी विशेषताएँ पाई जाएँगी? ये अम्लीय प्रवृत्ति की होती है, ह्यूमस सामान्य मात्रा में होता है, ज़्यादा मात्रा में नहीं हो पाता क्योंकि ये ऊंचाई से आते हैं और ऊंचाई पे ज़्यादा जन जीवन नहीं होता है, तो इसमें ह्यूमस की भी सामान्य स्थिति ही होती है, ज़्यादा नहीं होता है। पोटास, फास्फोरस और चूने की कमी होती है और इसकी परत जो होती है वो काफ़ी मोटी होती है, है ना। तो ये सभी किसकी विशेषताएँ हैं? ये पर्वतीय मृदा की विशेषता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पर्वतीय मृदा में किस प्रकार की खेती की जाती है? पर्वतीय मृदा में किस प्रकार की खेती की जाती है? तो पर्वतीय मृदाओं में देखिए सामान्यतः किस प्रकार की खेती की जाएगी? चाय, आलू, चावल और सीढ़ीनुमा खेत बनाकर जो है चावल बनाए, चावल जो फसल उगाई जाती है वो सीढ़ीनुमा खेतों में की जाती है इसमें, है ना। और, और जो ढलान वाले क्षेत्र हैं वहाँ पर चारागाह पनप जाते हैं। तो इस स्थिति में चाय, आलू, चावल और चारागाह भी यहाँ पर उत्पन्न किए जाते हैं, पैदावार होती है। ठीक है, तो बच्चों ये था आपका इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन और इसी के साथ ये वीडियो आपका होता है समाप्त। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में राजस्थान की मृदा के साथ। राजस्थान की मृदा के बाद में आपका ये हो जाएगा चैप्टर समाप्त। फिर हम करेंगे टेंथ क्लास। तो चलिए ज़्यादा देरी नहीं करेंगे और हम बहुत जल्दी इस सिलेबस को कंप्लीट करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।